Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं बस एक आलू को मिक्स करके, कच्चे आलू का इस्तेमाल करके ये टेस्टी सा नाश्ता या फिर टी टाइम में खाने वाला स्नैक। तो चलिए इस recipe को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है एक बड़ा आलू। अगर आपके पास बड़ा आलू नहीं है तो दो छोटे-छोटे साइज़ का ले सकते हैं। और बहुत ही छोटा सा एक प्याज लिया है और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। तो अब हम ले लेंगे एक मिक्सी का जार और आलू को इसमें काट करके डाल देंगे, टुकड़ों में काटेंगे। और अब प्याज को भी हम मोटे-मोटे टुकड़ों में कट करके डाल देंगे और लहसुन भी डाल देंगे। अगर आप लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन लहसुन प्याज से इसमें थोड़ी सी शार्पनेस आती है, थोड़ा सा फ्लेवर आता है। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। बहुत ही फाइन हमें पेस्ट बना लेना है। इसमें थोड़ा सा भी कोई भी टुकड़ा चंक्स नहीं होने चाहिए, नहीं तो जब हम स्नैक बनाने जाएंगे तो उस वक्त हमें परेशानी हो सकती है। अगर आपको लगे कि इसमें बड़े चंक्स हैं तो आप इसे छन्नी से छान करके दोबारा सा पीस लीजिए, तो फिर वो तैयार हो जाएगा। बगैर पानी डाले मैंने इस पेस्ट को पीसा है, क्योंकि प्याज और आलू में अपना पानी होता है तो हमें इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। फ़िलहाल मैंने एक कप मैदा डाल दिया है। अभी हम चेक करेंगे, आगे हमें मैदा की ज़रूरत होगी तो और भी डालेंगे, लेकिन पानी नहीं डालेंगे। तो बस एक टीस्पून मैंने डाल दिया है सफ़ेद तिल, हाफ टी स्पून हम ले लेंगे अजवाइन। अजवाइन इसमें फ्लेवर भी देगा और पचाने में भी मदद करता है। हाफ टी स्पून कलौंजी डाल देंगे और हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे या फिर स्वाद के अनुसार। और अब हम इसमें डाल देंगे दो से ढाई चम्मच देसी घी। आपके पास कुकिंग ऑयल हो तो डाल सकते हैं और देसी घी हो तो उस, उसको ज़रूर डालिएगा, उससे हमारा नाश्ता जो है ज़्यादा क्रिस्पी और फ्लिकी फ्लिकी होता है। तो बस हम इसे गूंथना शुरू कर दिए हैं। अब हम चेक कर लेंगे, इसमें अगर और मैदा का ज़रूरत है तो हम डालेंगे। बेसिकली हमें आटा जैसा डो लगाना है, जैसे हम रोटी चपाती के लिए लगाते हैं वैसे ही लगाना है। तो मुझे थोड़ी सी ज़रूरत पड़ी थी तो मैंने थोड़ा-थोड़ा डाल करके इसका एक अच्छा सा डो लगा लिया है। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मसल मसल के गूँथ लिया है। पंद्रह मिनट का रेस्ट देते हैं, ढक के रख देते हैं। पंद्रह मिनट हो चुका है और आटा हमारा बिल्कुल सेट है। एक बार और हम इसे अच्छे से मसल लेंगे। तो अब हम इसके दो पोर्शन कर लेंगे। आप चाहें तो इसकी छोटी-छोटी सी बॉल्स बना करके तैयार कर सकते हैं, जैसे हम पूरियों के लिए तैयार करते हैं उसे थोड़ा सा छोटा ही बॉल्स हम बना करके तैयार कर सकते हैं, लेकिन उसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता है, इसीलिए मैंने इस तरीके से बनाया है। आप चेक कर लीजिए, जो आपको आसान लगे वैसा आप कर सकते हैं। तो, तो मैंने थोड़ा सा डस्ट कर लिया है सूखा मैदा और एक लोई को रख लिया है। इसे हम अच्छे से बेलेंगे, बहुत ही फाइन पतला बेल लेंगे।
तो यहाँ पे मैंने इसे बहुत ही बड़े साइज़ में बेल लिया है, आप देख सकते हैं। और इसे मैंने रोटी से थोड़ा पतला रखा है। एक गिलास ले लेंगे, कटोरी गिलास जो भी हमारे पास अवेलेबल हो। तो आप देख सकते हैं पूरी से ये छोटा साइज़ है जो मैं काट रही हूँ, बस हमें इसी साइज़ का चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ढेर सारे पीसेस एक ही साथ काट लिए हैं, इसीलिए मैंने कहा था अगर आपको छोटी छोटी लोई बनाने में दिक्कत होगी, टाइम लगेगा, तो आप एक ही बार में ढेर सारा नाश्ता बना करके तैयार कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने देसी घी अप्लाई किया है और उसके ऊपर हम सूखा मैदा छिड़क देंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी के ऊपर मैदा छिड़क दिया है और अब हम कटिंग जो है किनारे की सबको रिमूव कर देंगे। तो मैंने सभी कटिंग्स को निकाल लिया है और अब हम एक एक पीस को उठा करके ट्रायंगल शेप देंगे, बस फोल्ड करेंगे। तो सभी को फोल्ड कर लिया है और अब हम एक एक पीस उठा करके हल्के हल्के हाथों से बेलेंगे। बस थोड़ा सा हमें इसे फ्लैट करना है क्योंकि ये अभी खुला हुआ है, थोड़ा सा हम इसे बेलेंगे तो ये थोड़ा सा चिपकेगा। अगर हम इसे नहीं बेलेंगे तो तेल में जाते ही ये पूरा खुल जाएगा और पूड़ी के जैसा हमारा नाश्ता बनके तैयार होगा। तो हमें इसको नमकीन जैसा रखना है, जैसे मार्केट में मिलता है चाय के साथ खाने वाला, इसीलिए हमें बेलना ज़रूरी है। तो इतना नाश्ता फ़िलहाल मैंने तैयार कर लिया है। हम चलते हैं इसे फ्राई करने की तरफ, बाकी का हम पीछे से तैयार करते रहेंगे। तेल को मैंने स्लो से थोड़ा सा तेज़ फ्लेम पे गरम किया है, एकदम स्लो फ्लेम पे हमें गरम नहीं करना है। और एक एक करके हम डाल देंगे, जितना ज़रूरत होगा तेल के हिसाब से हम डालेंगे। तो यहाँ पे मुझे जितना ज़रूरत लगा मैंने डाल दिया है और ये पकना भी शुरू हो गया है। जैसे ये सेट होने लगे तब हम इसमें कलछी लगाएंगे और इसे चलाएंगे। तो हमें इसे अलट पलट के चलाना है। तो अब आप देख सकते हैं इसका बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन सा कलर आ गया है, सुनहरा सा कलर आ गया है। तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। मैंने सभी नाश्ता को तैयार कर लिया है, आप इसकी क्रिस्पीनेस चेक कर सकते हैं। और अब मैं तोड़ के दिखाती हूँ। आप इसे महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, एयर टाइट कंटेनर में शाम के नाश्ते के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो I hope आपको ये recipe ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ज़रा सी भी अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे कर लीजिए। अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे हमारा नाश्ता तैयार है। तो चलिए मिलते हैं एक नए recipe के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।